जहां पर सीएम पुष्कर सिंह धामी द्वारा सभी आंदोलनकारियों की प्रतिमा पर फूल भी यहां पर उन पर चढ़ाए गए हैं और साथ ही साथ uttarakhand सीएम पुष्कर सिंह धामी सहित bjp और कांग्रेस के कई नेता मुजफ्फरनगर के रामपुर पहुंचे हैं और साथ ही साथ तिराहा पर राज्य संगठन की मांग को लेकर शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की गई है। अलग अलग क्षेत्रों की मांग को लेकर पर्वतीय क्षेत्र के लोगों ने आंदोलन भी शुरू किया था। एक अक्टूबर साल उन्नीस सौ चौरानवे की रात को दिल्ली की तरफ कूच कर रहे सैकड़ों आंदोलनकारियों को तत्कालीन प्रशासन ने रामपुर तिराहा पर रोक लिया था। इसके बाद आंदोलनकारियों पर गोलियां चलाई गई थी। इस गोलीकांड में सात आंदोलनकारियों की मौके पर ही मौत हो गई थी, जबकि पंद्रह से ज्यादा आंदोलनकारी गंभीर रूप से घायल हुए थे। इस दौरान लापता हुए तीन लोगों को भी शहीद का दर्जा दिया गया है। मामले को लेकर कई केस न्यायालय में विचाराधीन है। रामपुर तिराहा पर शहीदों की याद में स्मारक बनाए गए हैं। हर साल दो अक्टूबर को श्रद्धांजलि कार्यक्रम होता है। शहीद स्मारक पर पहुंचे मुख्यमंत्री ने आंदोलनकारियों के लिए योजनाएं चलाई गई हैं। अस्पताल में निःशुल्क इलाज और बेरोजगार युवाओं के लिए भत्ते चलाए जाने की योजनाएं बताई गई हैं। सत्ताईस साल बीत जाने के बाद भी अभी तक शहीदों के कातिलों पर कोई भी कार्रवाई नहीं हुई। तो फिलहाल ये तस्वीरें आप देख रहे हैं जहां पर सीएम पुष्कर सिंह धामी शहीद स्मारक पहुंचे हैं और साथ ही साथ तमाम आंदोलनकारियों की प्रतिमा पर फूल भी उनके द्वारा चढ़ाए गए हैं। सुरक्षा के पुख्ता इंतजामात यहां पर देखने को मिले हैं। ये रामपुर से जानकारी आप तक पहुंचाई जा रही है, जहां पर आज गांधी जयंती है। गांधी जयंती के चलते अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग तरीके के कार्यक्रमों के आयोजन किए जा रहे हैं और मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी वहां पर खुद पहुंच रहे हैं। साथ ही साथ यह तस्वीर और ये जानकारी रामपुर से आप तक पहुंचाई जा रही है।
उत्तराखंड राज्य की मांग को लेकर दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को उत्तराखंड क्रांति में शहीद हुए थे। यह मुजफ्फरनगर का वही रामपुर तिराहा है जहां पर सात लोगों की जान गई थी केवल अपने राज्य की मांग को लेकर। कई लोग जख्मी हुए थे, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि अभी तक भी इन लोगों को कोई इंसाफ नहीं मिल पाया है। उत्तराखंड राज्य का गठन भले ही इक्कीस साल हो चुके हों, लेकिन आज भी आंदोलनकारी हैं जो अपने इंसाफ के लिए तड़प रहे हैं। इस वक्त हम रामपुर के उसी तिराहे पर मौजूद हैं जहां पर उत्तराखंड राज्य की मांग को लेकर सात लोगों ने अपनी जान दी थी। कई लोग यहां पर शहीद हुए थे उत्तराखंड राज्य के गठन को लेकर। हमारे साथ आंदोलनकारी मौजूद हैं।
कार्ड तक नहीं मिला अभी,
जिस तरह से भी आंदोलनकारी आप बता रहे हैं, छब्बीस साल हो चुके हैं इस वारदात को, तो सरकार द्वारा आपको किस तरह की योजनाएं मिली?
लड़ते लड़ते।
क्योंकि सरकार तो कह रही है, अभी भी मुख्यमंत्री ने घोषणा की थी कि जो आंदोलनकारी हैं उनकी योजनाएं हम चलाएंगे, जो बेरोजगार हैं उनको स्वरोजगार देंगे, अस्पतालों में निःशुल्क सेवा रोजगारों के लिए देंगे। तो क्या लगता है आप?
अब देखो, अभी तो अब करेंगे तभी देखेंगे, अभी जब तक होता नहीं है अब क्या बोल सकते हैं। जब तक एक कार्ड तक नहीं मिला हमें। अर्जुन थे फर्जी वो हो गए, फर्जियों को आज पेंशन मिल रही है, उनको नौकरी मिल रही है।
फर्जी को मिल गया।
हमारे बच्चे ऐसे बैठे हैं, हमें तो नौकरी चाहिए बच्चों के लिए, ऐसे बैठे हमारे बच्चे।
तो आपको लगता है कि कहीं जो मुख्यमंत्री यहाँ पर आते हैं केवल घोषणाएं कर जाते हैं, आंदोलनकारियों के लिए कब तक कुछ नहीं किया उत्तराखंड सरकार ने?
ना नहीं करा अभी तक, हमारे लिए नहीं करा, बहुत छोड़ गए हैं, बहुत।
एक और हमारे साथ आंदोलनकारी मौजूद हैं।
आंदोलनकारी हैं आप, इतने इक्कीस साल उत्तराखंड के गठन को हो चुके हैं, आपको क्या सुविधा उत्तराखंड सरकार से मिली?
कुछ नहीं, एक पत्र भी नहीं दिया, सम्मान पत्र, सम्मान पत्र भी नहीं मिला।
एक कार्ड नहीं मिला हमें, कार्ड तक ना।
दो बच्चे हैं बेरोजगार बैठे, एक ने इंजीनियरिंग करके बैठा है, एक एम बी ए करके बैठा है। जो कंपनियों में लगे थे वहाँ भी कोरोना हुआ, घर में बैठे हैं, उनको खिलाना पड़ता है बूढ़े माँ बापों को, जवान बच्चों को।
हाँ, हम खिला रहे हैं उनको।
तो कई हैं, कई समस्या वाकई में रखी गए हैं। उत्तराखंड का इक्कीस साल को गठन होने के बावजूद भी अभी तक उत्तराखंड सरकार ने जो उनसे दावे किए थे, जो योजनाएं इनके लिए चलाई थी, वो अब तक नहीं मिल पाई हैं। कई आंदोलनकारी यहाँ पर मौजूद हैं, कई जो अपनी पीड़ा यहाँ पर बताने हैं, उनके बच्चों के लिए रोजगार की सावधानी है। हालांकि मुख्यमंत्री यहाँ पर पहुंचे तो उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि जो बेरोजगार युवा है उनको छः महीने तक दो हज़ार रुपये का भत्ता उनको दिया जाएगा। ऐसे या तो चुनावी फंडे मान लीजिए या फिर उन चुनावी दलदलों को समझ लीजिए, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि अभी भी उत्तराखंड के गठन होने के बाद भी उन आंदोलनकारी को जिसके लिए वो शहीद हुए थे वो अभी तक उनको नहीं नसीब हो पाया है। मंगलौर से टीवी हंड्रेड के लिए शमीम अहमद।